Hello everybody, welcome to Magnet Brains. This is Shweta Thakur, your social science educator. Magnet Brains एक ऐसा प्लेटफॉर्म है जहां किंडरगार्टन से लेके क्लास ट्वेल्व तक के सभी वीडियो कोर्सेज प्रोवाइड करवाए जाते हैं, that to be free of cost. We also provide you CBSE and other state board के fully organized courses with daily practice paper. And हमारे पास E-books एंड E-Notes की फैसिलिटी भी अवेलेबल है, जिसका लिंक नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दिया गया है। और आज हम chapter 1 geography resources and development का conservation of resources की बात करेंगे। हम देखेंगे, हमने रिसोर्स प्लानिंग पढ़ा, किस तरीके से रिसोर्स प्लानिंग की जाती है इंडिया में, किस तरीके से अनइवन डिस्ट्रीब्यूशन है रिसोर्सेज का, क्यों हमें वाइसली रिसोर्सेज को यूज़ करना चाहिए। अब देखेंगे क्यों ज़रूरी है conservation of resources की अगर हम बात करते हैं। देखिए, हम हमेशा पढ़ते आ रहे हैं और हम देखते भी हैं कि रिसोर्सेज जो हैं वो हमारे पास बहुत ही ज़्यादा लिमिटेड हैं, राइट। जैसे अगर हम देखें इंडस्ट्री है, उसके लिए हमें कोल चाहिए, मिनरल्स चाहिए, राइट। उसके साथ साथ हमें फॉसिल फ्यूल चाहिए, पेट्रोलियम चाहिए। We have to make sure कि ये जो लिमिटेड रिसोर्सेज हैं हम इन्हें वाइसली यूज़ करें या इनका कुछ ऑल्टरनेटिव देखें, क्योंकि ये डेवलपमेंट के लिए तो ज़रूरी हैं ही, लेकिन एक बार जब एग्जॉस्ट हो गए तो उसके बाद हमें ये नहीं मिल पाएंगे, इनको बनने में मिलियंस ऑफ ईयर्स लग जाते हैं। अगर देखें तो resources are very important for any developmental activity. Her developmental activity के लिए हमें ज़रूरी हैं, बहुत ही ज़्यादा ज़रूरी हैं हमारे रिसोर्सेज। बट ये जो इरेशनल कंजप्शन हो रहा है, ओवर यूटिलाइजेशन हो रहा है रिसोर्सेज का, माना कि फ्री गिफ्ट ऑफ नेचर है, बट इतना एक्सप्लॉइट करना, जो काम मान लीजिए हम मुझे कहीं गार्डनिंग कर रही हूँ, एक बकेट में हो सकता है अगर मैं चार चार बकेट वहाँ पे यूज़ कर रही हूँ, या मान लीजिए मुझे गाड़ी धोनी है अपनी, जो एक बकेट में हो सकता है मैं एक बकेट से यूज़ कर सकती हूँ, उसके लिए मैं चार बकेट्स यूज़ कर रही हूँ, तो वाटर टेबल पे कितना इफेक्ट पड़ेगा। धीरे धीरे हमारा ग्राउंड वाटर लेवल जो है वो डिक्रीज़ होता जाएगा। देखिए, हर चीज़ को, पानी हो, किसी भी चीज़ को, ये सब हमारे रिसोर्सेज है। फ्रेश वाटर एक जो है हमारे पास लिमिटेड अमाउंट में है, अगर वो ख़त्म हो गया तो वो रिसोर्स हमारे लिए ख़त्म है, फिर वो बनने में बहुत ज़्यादा टाइम लग जाता है, ठीक है। तो अगर हम लोग देखें, but irrational consumption and over utilization जो करते हैं हम रिसोर्सेज का, राइट, ओवर यूटिलाइजेशन जो हम करते हैं, अंधाधुंध इस्तेमाल जो करें इन रिसोर्सेज का, may lead to socio economic और एनवायरमेंटल प्रॉब्लम्स तो उनसे ही होगी। मान लीजिए आप फॉसिल फ्यूल्स यूज़ कर रहे हैं, राइट, आप कोल को बर्न कर रहे हैं, मिनरल्स को बर्न कर रहे हैं, राइट, जब हम डेवलपमेंट कर रहे हैं ऑयल को बर्न कर रहे हैं, इन सब से क्या होगा आपका, इन सब से क्या होगा, पॉल्यूशन क्रिएट होगा, राइट।
पॉल्यूशन होगा इन सब के बर्निंग से, क्योंकि राइट उसकी वजह से ग्रीन हाउस गैसेस, आपको पता है इन सबसे क्या होगा, ग्रीन हाउस गैसेस इंक्रीज होंगी, हमारे इन्वायरमेंट पे इफेक्ट पड़ेगा। ग्रीन हाउस गैसेस जो बढ़ती है तो क्या होता है, ओजोन लेयर डिप्लीट होती है, तो डायरेक्टली इनडायरेक्टली ये हमारे इन्वायरमेंट पे भी इम्पैक्ट करती हैं, राइट। और ये ओवर यूटिलाइजेशन तो हम कर ही रहे हैं, जिसकी वजह से जो हम इसको इनको एक्सप्लॉइट कर रहे हैं, जो कि एक अच्छी बात नहीं है। टू ओवरकम दीज प्रॉब्लम, इन्हीं प्रॉब्लम से ओवरकम करने के लिए रिसोर्सेज को कंजर्व करना बहुत ही ज़्यादा इम्पॉर्टेंट है। इवन गांधी जी ने भी बोला है there is enough, there is enough for everybody's need. इतना है हमारे पास कि जो सबकी नीड्स को सेटिस्फाई करे। नेचर ने हमें इतना दिया है जो हम सबकी नीड्स को सेटिस्फाई कर सकता है, हमारे एनवायरनमेंट में वो अवेलेबल है, लेकिन इतना नहीं दिया है जो नॉट फॉर एनीबडीज ग्रीड, कि सबके लालच को, जैसे रिच जो है उनके पास बहुत ज़्यादा है, हमने देखा था ना हैव और हैव नॉट वाला कॉन्सेप्ट, अगर हम लोग देखें तो कुछ लोगों के पास रिसोर्सेज कुछ लोगों के हाथ में रह गए हैं, और एक ये जो है हमारी सोसाइटी में भी एक वाइड गैप बनाता जा रहा है। तो अगर हम लोग बात करें कि रिसोर्सेज सबकी नीड्स के लिए तो हैं, राइट, इतने रिसोर्सेज हैं हमारे पास, लेकिन हमारे पास इतना नहीं है कि कुछ लोगों की ग्रीड को सेटिस्फाई कर सके। ये किसने बोला है? महात्मा गांधी ने। महात्मा गांधी तो ये भी बोलते थे कि जो टेक्नोलॉजी है उसकी वजह से रिसोर्सेज को हम ओवर एक्सप्लॉइट करते हैं, क्योंकि देखिए जितनी ज़्यादा टेक्नोलॉजी होगी उतना ज़्यादा हम उसको रिसोर्सेज को यूज़ करेंगे, टेक्नोलॉजी से काम जल्दी होता है। अगर टेक्नोलॉजी नहीं होगी तो चीज़ें टाइम लेगी, मिनरल्स जो है उन्हें हम जल्दी नहीं एक्सट्रैक्ट कर पाएंगे, टाइम लेगा तो टाइम लेगी चीज़ें, तो उसमें उसका यूज़ जो है वो ज़्यादा नहीं हो पाएगा, राइट। तो वो इन्होंने कहा है। अगर हम लोग बात करें कौन कौन से स्टेप्स जो है वो टेकन एट इंटरनेशनल लेवल पे हम लेते हैं फॉर resource conservation के लिए, राइट। टाइम टू टाइम कौन कौन से स्टेप्स जो है resource conservation के लिए लिए गए। जैसे हम देखें 1968 की अगर हम लोग बात करें, क्लब ऑफ रोम, उन्होंने सबसे पहले, देखिए सबसे पहले जो है अगर हम बात करें resource conservation की जो बात की गई वो किसके द्वारा की गई? क्लब ऑफ रोम के द्वारा। कब की गई? 1968 में इन्होंने जो है इस टॉपिक को स्टार्ट किया, एडवोकेटेड resource conservation, राइट। तो resource conservation की जो बात है सबसे पहले 1968 में क्लब ऑफ रोम के द्वारा की गई। 1974 में गांधीयन फिलॉसफी पे जो है प्रेजेंटेड बाय प्रेजेंटेड बाय शुमाका, ठीक है, in his book small is beautiful. देखिए एक बुक है स्मॉल इज ब्यूटीफुल जो गांधीयन फिलॉसफी पे ही लिखी गई, लेकिन किसने लिखी है? वो शुमाका ने लिखी है, ठीक है। किसकी फिलॉसफी पे लिखी? देखिए गांधी जी की जो फिलॉसफी है वर्ल्ड वाइड बहुत फेमस थी, ठीक है। उन्हीं की सोच को कि जब भाई जितने भी लिमिटेड रिसोर्सेज है उन्हीं में हमें खुश रहना चाहिए, उसी चीज़ को जो है स्मॉल इज़ ब्यूटीफुल बुक में लिखा गया है, लेकिन ये गांधी जी ने नहीं लिखी है, गांधी जी ने नहीं लिखी है, ये शुमाका ने लिखी है, राइट। कब? 1974 में। भाई हमें इसमें लिखा गया है कि जो लिमिटेड रिसोर्सेज हैं, लिमिटेड चीज़ें हैं हमारे आसपास, उन्हीं से हमें खुश रहना चाहिए, ओके। फिर उसके बाद 1987 की अगर हम बात करें तो आया था ब्रुटलैंड कमीशन। एक ब्रुटलैंड कमीशन की जो रिपोर्ट आई उसमें सबसे पहले यूज़ किया गया वर्ड सस्टेनेबल डेवलपमेंट, जो हमने बहुत अच्छे से पढ़ा है। सस्टेनेबल डेवलपमेंट का मतलब ये है कि हमें इस तरीके से डेवलपमेंट करनी है जो हमारी प्रेजेंट नीड को तो सेटिस्फाई करे, लेकिन हमारी फ्यूचर की जनरेशन की नीड्स के साथ कॉम्प्रोमाइज़ ना करे। तो ये जो सबसे पहले यूज़ की गई थी वो हुई थी 1987 में। उसके बाद 1992 में भी हमने देखा कि जो हमारा फर्स्ट अर्थ समिट हुआ था जून 1992 में, कहाँ पे हुआ था ये? रियो दी जेनेरियो ब्राज़ील में हुआ था अर्थ समिट, राइट। इसमें भी resource conservation की बात कही थी, इसमें socio economic development, environmental development, हर तरीके से डिजीजेस, हर चीज़ को जो है टच किया गया था और उन सब चीज़ों के बारे में बात की गई थी, इन्वायरमेंट प्रॉब्लम्स तक के बारे में बात की गई, सस्टेनेबल डेवलपमेंट की बात की गई थी इस टाइम पे, राइट। तो हमने देखा अगर इंटरनेशनल सोसाइटीज़ की हम बात करें, 1968 में सबसे पहले रिसोर्स को कंजर्व करने की जो बात है, सस्टेनेबल डेवलपमेंट की बात नहीं कर रहे, वो बाद में आई थी। रिसोर्स को कंजर्व तो पहले से ही सोचा जा रहा था, कब की गई? क्लब ऑफ रोम ने इसके बारे में ये एक मुद्दा दिखाया, कब? 1968 में। 1974 में स्मॉल इज ब्यूटीफुल एक बहुत प्यारी सी किताब जो है शुमाका के बारे, शुमाका ने लिखी, और ये किसकी फिलॉसफी पे थी? गांधी जी की फिलॉसफी पे, जिसमें ये कहा गया कि हमें लिमिटेड रिसोर्सेज के साथ, लिमिटेड चीज़ों के साथ हमेशा खुश रहना चाहिए। 1987 में ब्रुटलैंड कमीशन की रिपोर्ट आई और उसमें जो है सस्टेनेबल डेवलपमेंट की बात की गई। लेटर इस कमीशन की जो रिपोर्ट है उसको पब्लिश किया गया एक बुक के नाम से, जो भी रिपोर्ट थी उसको पब्लिश किया गया एक बुक के नाम से, आवर कॉमन फ्यूचर या कॉमन फ्यूचर के नाम से। ये दोनों डिफरेंट है। Small is beautiful Gandhian philosophy पे बनी है और शुमाका ने लिखी है। ब्रुटलैंड कमीशन की रिपोर्ट को भी एक बुक में कन्वर्ट किया गया, वो क्या थी? आवर कॉमन फ्यूचर। और फिर 1992 में तो हमारा अर्थ समिट हुआ था, रियो दी जेनेरियो समिट, जिसमें सोशो इकोनॉमिक डेवलपमेंट और एनवायरनमेंट डेवलपमेंट से रिलेटेड जो है मुद्दे उन पे बात की गई थी कि इन्वायरमेंट से रिलेटेड जो अर्जेंट प्रॉब्लम्स थी उस टाइम की, ठीक है, इन्वायरमेंट से रिलेटेड प्रॉब्लम्स जो है उन सब के बारे में उस टाइम पे डिस्कस किया गया, राइट। तो ये था आपका topic, okay. With this end of today's session, आप हमारी वीडियोस को देख सकते हैं कहाँ पर, यूट्यूब पर, एंड हमारे जो ऑफिशियल वेबसाइट है Magnet Brains dot com पर देख सकते हैं। आप हमें फॉलो कर सकते हैं यूट्यूब पर, Facebook, Instagram, Twitter, Telegram and WhatsApp पर। हमारे यहाँ पर ई बुक्स एंड E-Notes की फैसिलिटी भी अवेलेबल है, जिसका लिंक नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दिया गया है। हमारे टॉप कोर्सेज है CBSE, Delhi, Bihar, UP, MP and Rajasthan board. हमारे यहाँ वैदिक मैथ्स की क्लासेस भी होती है, क्रैश कोर्स करवाए जाते हैं एंड स्पोकन इंग्लिश, राइट। और हम डील करते हैं इंग्लिश एंड हिंदी दोनों मीडियम के साथ। With this end of today's session, I hope you like today's video. Don't forget to hit the like, share and subscribe button. See you all next time. Have a nice day.